ज़्यादातर लोग लेट नाइट काम करना पसंद करते हैं, लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि जितने भी सक्सेसफुल इंसान हैं, नेल्सन मंडेला से लेकर सचिन तेंदुलकर तक, वह सभी सुबह जल्दी उठकर अपना काम करते थे। और जल्दी उठने से ऐसे बहुत से फ़ायदे हैं, लेकिन मैं आपको उनमें से कुछ फ़ायदे इस video में bataya हूँ। जल्दी उठने का फ़ायदा तो हम सुनेंगे ही, लेकिन आप में से ज़्यादातर लोग जल्दी सुबह उठ नहीं पाते, तो इसलिए हम पहले सुबह जल्दी कैसे उठे इसका मैं कुछ tips बताता हूँ, तो आपको काफ़ी हद तक काम आएगा। अगर video अच्छा लगे तो like share and subscribe ज़रूर करें और साथ ही में बेल आइकन क्लिक कर दें ताकि हमारे video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए video शुरू करते हैं। सुबह उठना ये आम प्रॉब्लम नहीं है। बहुत से लोग जल्दी सुबह अपने आलस के चलते नहीं उठ पाते क्योंकि हमें कुछ करने की जागरूकता ही नहीं है। सुनने में आपको बुरा लग सकता है, लेकिन यही सच्चाई है। पहले आपको रात को सोने के पहले पाँच मिनट तक यही सोचना है कि मुझे कल सुबह उठकर क्या करना है। अगर आपके पास कारण ही नहीं होगा तो आप जितना भी कोशिश कर ले, परंतु अपने आप से जल्दी सुबह नहीं उठ पाएंगे, इसीलिए कारण ज़रूरी है। दूसरी बात, यह गलती बहुत लोग करते हैं कि वह अपने मोबाइल या अलार्म क्लॉक में अलार्म सेट करने के बाद वह अलार्म क्लॉक को अपने बिस्तर के सामने रखते हैं। यह गलती आप ना करें, क्योंकि जब सुबह अलार्म बजेगा तो आप अलार्म को बंद कर देंगे। इसलिए अलार्म को आप अपने बिस्तर से थोड़ी दूरी में रखिए ताकि जब अलार्म बजे तो आप उठकर उसे बंद करने जाओ और आपका आलस खत्म हो जाए। लेकिन कुछ लोग फिर से अलार्म बंद करके सो जाएंगे क्योंकि उनका नींद अभी तक पूरा नहीं हुआ है। ऐसा नहीं है कि आठ घंटे ही सोने से नींद पूरा होता है, आप पाँच घंटे में भी अपना नींद पूरा कर सकते हैं। इसके लिए आपको सुबह की पावर नैप को बंद करना पड़ेगा। पावर नैप के चलते आपका टाइम बिगड़ जाता है और आप रात में टाइम से नहीं सो पाते। आप जल्दी सुबह कैसे उठे यह तो मैंने बता दिया, तो अब हम जानेंगे सुबह उठने के फ़ायदे। अगर आप सुबह उठकर सबसे पहले सिर्फ पंद्रह मिनट एक्सरसाइज करते हैं तो आपका शरीर रोग मुक्त रहता है, आप फ्रेश फील करते हैं, आपका मन खुश रहता है और आप कुछ भी काम करते हैं तो उसमें मन लगा रहता है। ऐसे अनेक से फ़ायदे हैं सुबह उठकर एक्सरसाइज करने का। और अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप रोज़ सुबह जल्दी उठें। मैं ऐसा इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि सुबह का वातावरण रात के वातावरण से शांत रहता है। आप अपने दिन की शुरुआत भी करते हैं, इसीलिए सुबह की पढ़ाई रात की पढ़ाई से ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहती है। आप अपनी पढ़ाई को अच्छी तरह याद कर सकते हैं।
और उसमें आपका मन लगा रहता है। अगर आप अपने पढ़ाई को ज़्यादा देर तक याद नहीं रख पाते और याद रखने में तकलीफ़ होती है तो हमने इसके ऊपर एक अच्छी सी video बना रखी है। video का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और जाके देखिए। और हाँ, अगर आपको ऐसे ही नॉलेज भरी video और चाहिए तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और सपोर्ट करते रहिए, ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छे video लाते रहूँ। Thank you for watching.